Good morning students, today our topic is troubleshooting tips. आज का हमारा टॉपिक है ट्रबल शॉर्टिंग। आज हम क्या करें, डिस्कस करेंगे बेटा, ट्रबल शॉर्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप बेटा कंप्यूटर के ऊपर वर्क करते हो, आप बहुत फेमिलियर हो जाते हो चीज़ों के लेके, ठीक है। आप बहुत ईजिली उस पर काम कर पाते हो, आप इनपुट्स दे पाते हो कंप्यूटर को, कंप्यूटर उसके अकॉर्डिंग आपको आउटपुट्स प्रोवाइड करता है, ठीक है। But there are times when some parts of the computer don't work well. But कई बार क्या होता है बेटा कि जो आपका कंप्यूटर है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा होता है, ठीक है। मतलब आप कमांड्स देते हो बट वो आपको रिस्पॉन्ड नहीं करता है। Sometimes the display is not proper. कई बार आपको बेटा कंप्यूटर की स्क्रीन अच्छे से नहीं दिखाई देती है, कई बार आपको कंप्यूटर में से बेटा आवाज़ नहीं आती है, साउंड में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती है बेटा जिन्हें हम खुद फिक्स कर सकते हैं, कुछ ऐसी होती है जिनके लिए हमें किसके पास जाना पड़ता है, ट्रेंड पर्सनस के पास, जो मेनली किस पे काम करते हैं बेटा, मशीन्स रिपेयरिंग पे ही काम करते हैं, आपके कंप्यूटर्स वगैरह को रिपेयर करने का ही काम करते हैं। Okay, now the question arise, what is troubleshooting. तो फिर क्वेश्चन आता है बेटा कि ट्रबल शॉर्टिंग क्या होती है। ट्रबल शॉर्टिंग क्या होता है बेटा, detecting the problem in a computer system when it is not working working. That means बेटा वो मेथड जिसके अकॉर्डिंग हमें पता चलता है कि हम क्या करते हैं बेटा, प्रॉब्लम्स डिटेक्ट करते हैं, हम ये पता करते हैं कि हमारी मशीन के साथ, हमारे कंप्यूटर सिस्टम के साथ क्या इशू है, क्या प्रॉब्लम है जिसके भी वजह से वो काम नहीं कर पाता है, ठीक है। वो क्या, वो प्रोसेस क्या कहलाता है आपका, ट्रबल शॉर्टिंग। तो इसने क्या बोला है, कुछ troubleshooting tips है कि अगर आपको ये ये प्रॉब्लम्स अगर आती हैं आपके सिस्टम को यूज़ करते वक्त तो आप क्या क्या कर सकते हो। फर्स्ट है कंप्यूटर इज़ नॉट टर्निंग होगा। अगर आपका कंप्यूटर बेटा ऑन नहीं हो रहा है, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, आपने स्विचेस ऑन कर दिए बट वो ऑन ही नहीं हो रहा है, तो आप क्या क्या चीज़ें चेक कर सकते हो, किस तरीके से उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो, फिक्स कर सकते हो। Check to see the power card cord is properly attached और नॉट. दैट मीन्स जो मेन पावर सप्लाई है उसको चेक करो, वो अच्छे से आपका जो प्लग है उसके अंदर डली हुई है या नहीं डली हुई है। फ्रॉम मेंस टू यूपीएस, सबसे पहले जो आपकी मेन पावर सप्लाई है जो यूपीएस से कनेक्टेड है उसको चेक करो, फिर यूपीएस और सीपीयू का कनेक्शन चेक करो, सीपीयू एंड मॉनिटर का कनेक्शन चेक करो। क्या करो बेटा, वन बाय वन सारे कनेक्शंस को चेक करो। अगर वो लूज़ है तो उन्हें क्या करो बेटा, टाइट कर दो और चेक करो कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हर प्लग के अंदर आ रही है या नहीं आ रही है। Make sure that monitor switch is on, कि जो मॉनिटर है बेटा उसका जो स्विच होता है वो भी ऑन हो, कहीं आपका मॉनिटर का स्विच ही ऑन ना हो, इस वजह से वो आपका रिस्पॉन्ड ना कर रहा हो। सेकंड है माउस इज़ नॉट वर्किंग. अगर आपका माउस वर्क नहीं कर रहा है तो किसके साथ चेक करो बेटा कि जो माउस का वायर है वो जो सीपीयू के अंदर अटैच्ड है वो अच्छे से डला हुआ है या नहीं डला हुआ। उसके बाद नो साउंड, अगर आवाज़ नहीं आ रही है आपके कंप्यूटर के अंदर तो मेक श्योर कि जो स्पीकर की कॉर्ड है, दैट मीन स्पीकर जो वायर है वो भी सीपीयू के अंदर अच्छे से अटैच्ड है या नहीं है। सेकंड चेक करो कि बेटा जो पावर सप्लाई है स्पीकर की वो ऑन हो, आपका स्पीकर ऑन हो, कभी आपका स्पीकर ऑफ हो और इस वजह से आपको साउंड नहीं सुनाई दे रही हो।
उसके बाद है keyboard is not working. If your keyboard is not working, कि आपका जो कीबोर्ड है वो नहीं वर्क कर रहा है, तो क्या चेक करो बेटा, कीबोर्ड की वायरिंग चेक करो कि कहीं लूज़ तो नहीं है कहीं पे, या फिर कहीं पे आपकी जो वायरिंग है वो अटक तो नहीं गई है, ठीक है, ये सारी चीज़ें चेक करो। Keyboard is typing only capital letter, कि आपका जो कीबोर्ड है बेटा ओनली कैपिटल लेटर से ही टाइप किए जा रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो? जो आपके कंप्यूटर के अंदर शिफ्ट की होती है बेटा, शिफ्ट की के साथ आप कोई भी अल्फ़ाबेट प्रेस करते हो तो वो किस टाइप होता है बेटा, कैपिटल लेटर्स में टाइप होता है, ठीक है। तो ये फाइंड आउट करने के लिए कि आपका कंप्यूटर सारे कैपिटल लेटर्स ही टाइप कर रहा है, तो शिफ्ट की को चेक करो, कहीं वो अटक ना गई हो, that means आपने उसको प्रेस करते टाइम बहुत हार्डली प्रेस कर दिया है कि वो वहाँ पे स्टक्ड हो गई है, इस वजह से वो क्या किए जा रही है बेटा, कैपिटल लेटर्स ही आपके प्रेस हुए जा रहे हैं। उसके बाद आता है computer is not responding. Computer on तो है बट वो आपको रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, that means आप उसको इनपुट्स देना चाह रहे हो और वो ले नहीं रहा है। तो इन चीज़ों को किस तरीके से दूर कर सकते हो? नॉर्मल लैंग्वेज में हम नहीं बोल देते कि कंप्यूटर हैंग हो गया, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हो? फर्स्ट बेटा क्लोज द एप्लीकेशन. क्या करो, एप्लीकेशन को क्लोज करने की कोशिश करो। फॉर एग्जाम्पल मान लो ये मेरा कंप्यूटर है और ये हैंग हो गया है, हुआ नहीं है बट मैं एज ए एग्जाम्पल दे रही हूँ कि मान लो बेटा कि ये हैंग हो गया है मेरा कंप्यूटर, ठीक है। तो इसके आ, को मैं ठीक करने के लिए क्या कर सकती हूँ, मेरे कंप्यूटर के अंदर बेटा कीबोर्ड होता है, कीबोर्ड के ऊपर मेरे पास क्या होती है, अलग अलग कीज़ होती है। तो मैं क्या करूँगी, कंट्रोल ऑल्ट और किसको को प्रेस करना है मुझे, डिलीट की को, कंट्रोल ऑल्ट एंड ये रही मेरी डिलीट की, ठीक है। इन तीनों कीज़ को मुझे एक साथ प्रेस करना है। देखो बेटा, जैसे ही मैंने क्या किया, इन तीनों की को एक साथ प्रेस किया तो मुझे इस टाइप से क्या हुई, एक स्क्रीन दिखाई हुई, lock the computer, switch user, log off, change a password, start task manager. तो मैं किस पे क्लिक करूँगी बेटा, स्टार्ट टास्क मैनेजर पे क्लिक करूँगी। जैसे ही आप स्टार्ट टास्क मैनेजर पे क्लिक करते हो बेटा, तो इस तरीके से आपको क्या होती है, एक टास्क स्क्रीन ओपन होती है, विंडो टास्क मैनेजर स्क्रीन आपको ओपन हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा टास्क। अगर मेरे कंप्यूटर के अंदर कोई भी प्रॉब्लम हुई होती, मेरा कंप्यूटर किसी वजह से हैंग हुआ होता, कि कोई एप्लीकेशन की वजह से हैंग हुआ होता, तो वो सारी एप्लीकेशंस मुझे यहाँ पर अपीयर हो जाती, ठीक है। बट अभी मेरे कंप्यूटर के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, अगर होती तो मैं किस पे क्लिक करती बेटा, एंड टास्क के ऊपर क्लिक करती। जैसे ही आप एंड टास्क के ऊपर क्लिक करते, आपका कंप्यूटर क्या हो जाता बेटा, ठीक हो जाता, ठीक है। सर क्या करना है, कंट्रोल ऑल्ट और डिलीट की को एक साथ प्रेस करना है। जैसे ही प्रेस करोगे स्क्रीन ओपन होगी, उसके अंदर से स्टार्ट टास्क मैनेजर पे क्लिक करोगे। जैसे इस पे क्लिक करोगे window task manager screen appear होगी जो मैंने अभी आपको दिखाई थी, ठीक है। उसके ऊपर किसको क्लिक कर देंगे बेटा, एंड टास्क बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे कि एंड टास्क बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके कंप्यूटर की सारी प्रॉब्लम्स वहाँ से रिमूव हो जाएगी। अगर स्टिल आपका कंप्यूटर क्या नहीं कर रहा है बेटा, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, तो क्या करो, उसको एक बार स्विच ऑफ करो एंड दोबारा से ऑन कर लो, तो भी उसकी प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो बेटा, अपने कंप्यूटर को ठीक कर।